Hello everyone, welcome back to my channel skillark. मैं हूं प्रियंका और जो आज की हमारी क्लास है इस क्लास में हम क्या पढ़ने वाले हैं, exercise 11.4 का introduction देखेंगे, क्योंकि जो exercise 11.4 है पूरी तरीके से hyperbola पर बेस्ड है। तो जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि आपके चार टॉपिक हैं और चार अलग अलग टॉपिक पे आपकी चार एक्सरसाइज हैं इस चैप्टर में। सो, जो पिछला हमारा टॉपिक था वो था एलिप्स। सो, अगर एलिप्स आपने बहुत अच्छे तरीके से समझा है तो hyperbola समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि ऑलमोस्ट उसी जैसा सब कुछ है इसमें, बस थोड़ा बहुत जो है वो चेंज है। सो वो मैं आपको यहाँ पर बता दूंगी, ठीक है। तो स्टार्ट करें। और बाकी अगर पिछले वीडियोस जो भी हैं हमारे इस चैप्टर के वो अभी तक आपने नहीं देखे हैं तो ऊपर आपको Chapter 11 की playlist की लिंक मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ से आप Chapter 11 को देख सकते हैं। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको सारे के सारे चैप्टर जितने हमारे कंप्लीट हो गए हैं सभी की लिंक मिल जाएगी playlist की, वहां से आप आसानी के साथ कोई भी चैप्टर देख सकते हैं, ठीक है। तो क्लास स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखें आप hyperbola की यहाँ पर हमने डेफिनेशन लिख रखी है। तो सबसे पहले समझना जरूरी है कि hyperbola क्या होता है, ठीक है। सो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, a hyperbola is the set of all points in a plane. तो देखिए set of all points in a plane, circle में भी आया था, एलिप्स में भी आया, पैराबोला में भी आया और hyperbola में भी वही चीज आई कि उन पॉइंट्स का सेट, लेकिन किस तरह के पॉइंट्स का सेट, तो वो चीज अलग हो जाएगी। यहाँ पर हमको क्या बोला जा रहा है, the difference of whose distances from two fixed point. तो यहाँ पर भी दो फिक्स्ड पॉइंट हैं, जैसा कि एलिप्स में दो फिक्स्ड पॉइंट थे, और जो फिक्स्ड पॉइंट होते हैं वो क्या होते हैं हमारे फोकस। तो यहाँ पर दो फिक्स्ड पॉइंट है, मतलब इसमें भी दो फोकस रहेंगे आपके। In the plane is a constant. तो जो एलिप्स थी, एलिप्स में जो दो फिक्स्ड पॉइंट्स है उनसे जो डिस्टेंस थी उनका सम कांस्टेंट होना था, बट यहाँ पर जो बोला जा रहा है वो हमको ये बोला जा रहा है कि जो डिफरेंस है उनकी डिस्टेंस का वो कांस्टेंट होना चाहिए। ऑलमोस्ट आपका एलिप्स के जैसा ही है। तो थोड़ा सा समझते हैं कि अभी मैं अलोंग एक्स एक्सिस बता रही हूँ और बाकी अगर पैराबोला की मैं बात करूँ तो आप 11th class में दो तरह के पैराबोला ही पढ़ने वाले हैं, उनके स्टैंडर्ड फॉर्म पढ़ेंगे और उन्हीं पर बेस्ड क्वेश्चन करेंगे। बाकी और भी कई तरह के hyperbola होते हैं, बट यहाँ पर क्लास 11th में सिर्फ और सिर्फ दो टाइप के hyperbola हम पढ़ेंगे, ठीक। सो एक इस तरह से अलोंग एक्स एक्सिस रहेगा, एक अलोंग वाई एक्सिस रहेगा, ठीक। सो देखें अब अभी एक्स के हिसाब से मैं बता रही हूँ तो ध्यान से समझिए कि ऑब्वियसली एक्स वाई प्लेन है आपका इस तरह से, ठीक है। तो कोई भी एक्स वाई प्लेन है जिसमें इस तरह के पॉइंट्स का सेट, किस तरह के पॉइंट्स का सेट, जिनकी दो फिक्स्ड पॉइंट से जो डिस्टेंस है उनका डिफरेंस कांस्टेंट होना चाहिए। तो ये समझने में थोड़ी दिक्कत होती है, इसलिए इसको थोड़ा सा ध्यान से समझें। थोड़ा सा एलिप्स को हम एक बार रिवाइज कर लेते हैं, उससे आपको ये क्लियर होगा कि एलिप्स में मैंने आपको बताया था कि भाई कोई भी दो फिक्स्ड पॉइंट है, F one F two, ठीक, दो फिक्स्ड पॉइंट हैं, ठीक है। और इस तरह के पॉइंट्स का सेट, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर हमने कोई पॉइंट ले लिया P1, तो इस पॉइंट की इससे डिस्टेंस और इससे डिस्टेंस का सम, मतलब P F one plus P F two जो है वो कांस्टेंट रहेगा। कांस्टेंट मतलब हमने यहाँ पर सी ले लिया या फिर कांस्टेंट ही लिख लो, ठीक है। यहाँ पर हमको बोला जा रहा है कि दो फिक्स्ड पॉइंट हैं एफ वन एफ टू, ठीक है, और कोई भी पॉइंट है P1, ठीक है, तो इन दोनों पॉइंट्स की जो डिस्टेंस है उनका डिफरेंस, डिफरेंस मतलब माइनस करना, तो ऑब्वियसली ये बड़ी डिस्टेंस दिख रही है, तो P one F two minus P one F one जो है वो कांस्टेंट रहेगा। सिर्फ इतना सा अंतर आ रहा है लैंग्वेज में, इसकी इलिप्स की और hyperbola की। मतलब इसी तरह के और भी कई सारे पॉइंट्स होंगे जिन पॉइंट्स को जब हम मिला देंगे, ज्वाइन कर देंगे तो एक hyperbola बनेगा। और जब ये कंडीशन रहेगी कि दोनों डिस्टेंस का सम अगर कांस्टेंट आ रहा है तो इससे हमारा क्या बनता था, इलिप्स बनता था। तो ये दोनों में डिफरेंस है। समझ में आ गई बात। इसी तरह से हमने इलिप्स में देखा था कि मान लीजिए कोई एक और पॉइंट हम P2 ले लेते हैं, ठीक है, तो P two F one plus P two F two अगर हम करते थे तो P two F one plus P two F two करते थे तो वो भी यही वैल्यू रहेगी कांस्टेंट। अगर एक इलिप्स की हम बात कर रहे हैं तो, तो अगर मान लीजिए ये जो वैल्यू ये थ्री है तो ये वैल्यू भी आपकी थ्री ही आनी चाहिए। इस तरह के जितने भी पॉइंट्स रहेंगे उन सारे पॉइंट्स को जब हम ज्वाइन करेंगे तो उनको ज्वाइन करने पे हमारा एक इलिप्स फॉर्म होता है। तो इस तरह के कई सारे पॉइंट्स होंगे। Obviously infinite number of point से मिलकर हमारा इलिप्स बनता है, इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट से सर्कल बनता है, लाइन भी इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट से बनती है। इसी तरीके से इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट से ही हमारा hyperbola बनेगा, ठीक है। तो ये चीज तो आपको पहले ही समझ में आ गई है कि इलिप्स में क्या चीज है। यहाँ पर बस बात आ रही है डिफरेंस की, यहाँ पर हो रहा था सम, ठीक है। सो यहाँ पर अभी तो हमने एक पॉइंट लिया, मान लीजिए कोई और पॉइंट है, यहाँ पर हमने ले लिया कोई पॉइंट, ये पॉइंट हमने P2 ले लिया, ठीक है, मतलब पी टू एफ वन और पी टू एफ टू ये दोनों डिस्टेंस है, इन दोनों डिस्टेंस का डिफरेंस कांस्टेंट होगा। तो अभी हमको ये बड़ा दिख रहा है, ऑब्वियसली ये डिस्टेंस बड़ी है, सो यहाँ पर लिखेंगे हम P two F one minus P two F two जो रहेगा वो भी क्या रहेगा, कांस्टेंट। बस हमसे ये चीज बोली जा रही है, समझ में आ रही बात। तो एक बार इन वर्ड्स को इससे हम थोड़ा सा मैच करेंगे तो आपको समझ में आएगा। A hyperbola is the set of all points. तो पॉइंट्स तो कई सारे हैं बट अभी हमने लिए हैं एक पॉइंट यहाँ लिया है, एक पॉइंट यहाँ लिया है। Set of all points in a plane the difference of whose distances from two fixed point, यानी दो फिक्स्ड पॉइंट से जो डिस्टेंस है इनकी, उनका डिफरेंस जो है वो कांस्टेंट आना चाहिए।
क्लियर? ठीक है, कांस्टेंट। अब इस तरह से मान लीजिए यहाँ पर हमने कोई पॉइंट लिया, ये ले लिया हमने P3, ठीक है, तो इस P3 की डिस्टेंस F1 से और P3 की डिस्टेंस F2 से, इनका डिफरेंस भी कांस्टेंट आना चाहिए। ठीक है, इस तरह से हमारा, इस तरह से हमने बना लिया ये एक्स एक्सिस, और इस तरह के जो पॉइंट्स रहेंगे जब आप ज्वाइन करेंगे तो इस तरह से बनेगा एक शेप और इस तरह से बन जाएगा ये। समझ में आ गई बात? तो ये जो hyperbola है ये उन सारे पॉइंट्स का सेट है जिनकी फिक्स्ड पॉइंट से जो डिस्टेंस है उनका डिफरेंस जो है वो कांस्टेंट रहेगा। जैसे यहाँ पे टू है तो यहाँ पे भी टू आएगा, कांस्टेंट वैल्यू रहेगी, ये बोलना चाह रहे हैं डेफिनेशन में। समझ में आ गई बात? ठीक है, तो ये जो सारी चीज़ है ये तो मैं हटा रही हूँ। बाकी जो इलिप्स है और hyperbola है इनके जो फॉर्मूले हैं बहुत सिमिलैरिटी है इनमें। अब देखो इसको मैं हटा देती हूँ, है ना, ये हमने hyperbola बनाया है अभी अलोंग एक्स एक्सिस, ठीक है। तो क्लास 11th में आप दो टाइप के ही hyperbola पढ़ने वाले हैं, ठीक है। सो अभी तक आपने देखा है कि इसमें जो हमारा मेजर एक्सिस होता था, जैसे ऐसे हमने बनाया इसको, ठीक है, तो हमारे इलिप्स जो है ये हमारा मिड पॉइंट रहेगा फोकस का, और यही जो मिड पॉइंट है यही रहेगा हमारा सेंटर ऑफ the ellipse. यहाँ पर क्या रहेगा कि जैसे यहाँ पर हमने देखा था कि ये हमारे क्या होते थे, वर्टिसेस, ठीक है, दोनों वर्टिसेस कहाँ होते थे, मेजर एक्सिस के एंड पर। यहाँ पर जो आपका एक्सिस रहेगा यहाँ पर उसका कुछ और नाम रहेगा। बाकी आप अगर चाहें तो इसी से रिलेट करके याद रख सकते हैं। जैसे कि हमारा, इस चीज को भी मैं हटा देती हूँ। तो अभी तक हमने इलिप्स में देखा कि ये होता था हमारा मेजर एक्सिस जिसके भी अलोंग हमारा पैराबोला जो है वो बन रहा है और दोनों फोकस हमारे पास हो रहे हैं। यहाँ पर इससे रिलेट करके इसके लिए बता रही हूँ मैं ताकि आपको समझ में आ सके। सो यहाँ पर ऑब्वियसली देखिए ये दोनों हमारे फोकस हैं, हमारे दो फिक्स्ड पॉइंट हमारे फोकस होते हैं, ठीक है। तो दोनों फोकस के बीच की जो डिस्टेंस है वो टोटल कितनी है, यहाँ पर मैं आपको क्लियरली बता देती हूँ। ये टोटल है आपकी टू सी जो कि यहाँ पर होती थी सेम, ठीक है। अब आप बोलेंगे कि यहाँ पर वर्टिसेस क्या होगा, हमारा सेंटर क्या होगा, तो यहाँ पर जो सेंटर है हमारा वो क्या रहेगा कि जहाँ पर इन दोनों का मिड पॉइंट एफ वन और एफ टू का मिड पॉइंट जो है उससे पास जो हो रहा है हमारा एक्सिस, और ये वाला जो एक्सिस है जिस पर हमारे दोनों फोकस रहेंगे उसको हम बोलते हैं ट्रांसवर्स एक्सिस। तो ये वाला जो है ये है ट्रांसवर्स एक्सिस, ठीक है। और दूसरी चीज, दूसरा एक्सिस क्या रहेगा हमारा, कॉन्जुगेट एक्सिस, मतलब जो कि mid point of F one F two से पास होगा और ट्रांसवर्स एक्सिस पर परपेंडिकुलर रहेगा, ठीक है। तो अभी हमारे मेजर एक्सिस और माइनर एक्सिस थे, आप इससे भी याद रख सकते हैं, बट जब आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो ट्रांसवर्स एक्सिस और कॉन्जुगेट एक्सिस से ही पूछा जाएगा, इसीलिए मैं आपको ट्रांसवर्स और कॉन्जुगेट से ही बता रही हूँ, ठीक है। सो जो आपका hyperbola है इसमें देखें आप, तो यहाँ पर आपका जो hyperbola है वो दो पॉइंट पे कट कर रहा है एक्सिस को, इन दोनों पॉइंट पे। तो जिन पॉइंट पे भी आपका जो भी शेप है वो कट करता है एक्सिस को, वो हमारे वर्टेक्स होते हैं। जैसे कि यहाँ पर इसने ए और बी पॉइंट पे कट किया था हमारे एक्स एक्सिस को, जो मेन एक्सिस होता है उसको। यहाँ पर जो hyperbola है वो इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है, तो ये हो जाएगा हमारा ए, ये पॉइंट हो जाएगा बी, और ये दोनों क्या है हमारे वर्टेक्स, ठीक है। ये जो है ये पॉइंट भी वर्टेक्स है, ये पॉइंट भी वर्टेक्स है। ये हमारा पहला फोकस, ये हमारा दूसरा फोकस, दोनों है फिक्स्ड पॉइंट, ठीक है। तो यहाँ पर चाहे तो मैं साइड में लिख ही देती हूँ कि जो हमारा F1 और F2 है ये दोनों हमारे फोकस हैं, ठीक है। और क्योंकि दो हैं इसलिए हम लिखेंगे फोकाई। दूसरी चीज ए और बी जो है ये हमारे वर्टिसेस हैं, ए एंड बी ये क्या है वर्टिसेस, ठीक है, क्लियर। और अब ए और बी जो है, अब आप देखेंगे कि अभी तक तो आपका जो ए बी रहता था वो बड़ा रहता था एफ वन एफ टू से, लेकिन अब यहाँ पर थोड़ा सा उल्टा हो जाएगा। यहां से लेके यहां तक की डिस्टेंस हमारी वही रहेगी, क्या रहेगी, टू ए। जो हमारा मेन एक्सिस है वो ट्रांसवर्स एक्सिस ही रहेगा। hyperbola में इस चीज का ध्यान रखना है आपको। जैसा एलिप्स में मेजर एक्सिस मेन होता था, यहाँ पर ट्रांसवर्स एक्सिस मेन रहेगा, ठीक है। सो जो ट्रांसवर्स एक्सिस है उसकी लेंथ रहेगी टू ए, सेम इसके जैसी है ना। और जो आपका कॉन्जुगेट एक्सिस रहेगा उसकी डिस्टेंस रहेगी टू बी, ठीक है। और दोनों फोकस के बीच की डिस्टेंस रहेगी टू सी, क्लियर। सो यहाँ पर मैं लिख देती हूँ, पहला पॉइंट ये हो गया, दूसरा पॉइंट ये हो गया, तीसरा पॉइंट डिस्टेंस बिटवीन फोकाई, या फिर F one and F two लिख देती हूँ ना।
F1 और F2 के बीच की टोटल डिस्टेंस कितनी है, टू सी। और समझने के लिए मैं बता देती हूँ कि देखो यहाँ, यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी है, सी, यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस भी है सी, तो C plus C two C. Clear. Centre से एक फोकस तक की डिस्टेंस सी, सेंटर से दूसरे फोकस तक की डिस्टेंस सी, तो दोनों फोकस के बीच की distance C plus C two C. Clear. अब हम बात करते हैं दोनों वर्टिसीज जो हैं उनके बीच की डिस्टेंस टू ए या फिर length of transverse axis two A, तो दोनों चीजें आप कर सकते हैं। तो फोर्थ पॉइंट है हमारा, दोनों वर्टेक्स के बीच की डिस्टेंस बोल लो, क्योंकि यहाँ पर भी दोनों वर्टेक्स के बीच की डिस्टेंस बोल लो या फिर मेजर एक्सिस बोल लो, बात तो एक ही है ना, ठीक। सो यहाँ पर हम लिखेंगे distance between vertices A and B, या फिर हम कह सकते हैं length of transverse axis equal to two A, ठीक है, क्लियर। और length of conjugate axis to B, यहां पर हमारा माइनर एक्सिस था, ठीक है, यहां पर उसको क्या बोल रहे हैं हम, कॉन्जुगेट एक्सिस। तो फिफ्थ चीज है length of conjugate axis to B, बाकी दोनों फोकस के बीच की डिस्टेंस कितनी है, टू सी, पहले ही लिख चुके हैं। तो बात समझ में आ गई क्लियरली। अब नेक्स्ट चीज जो आती है वो आती है आपकी एक्सेंट्रिसिटी, ठीक है। तो इसको मैं हटा दूं, यहीं पर बता देती हूँ। तो एक्सेंट्रिसिटी ई, तो आप इलिप्स में भी देख चुके हैं, तो सेम फॉर्मूला रहेगा सी अपॉन ए, ठीक है। लेकिन यहां पर मैंने आपको बताया था कि एक्सेंट्रिसिटी की वैल्यू वन से छोटी रहेगी, लेकिन अगर hyperbola की बात करें तो एक्सेंट्रिसिटी की वैल्यू वन से बड़ी रहेगी। रीजन बताती हूँ, यहाँ पर आप देखें ये ए से लेके बी तक की टोटल डिस्टेंस टू ए है। कहने का मतलब ये है कि ये जो डिस्टेंस है ये ए और ये डिस्टेंस है ए, क्लियरली दिख रहा है। देखो फोकस से सेंटर तक की डिस्टेंस सी है और वर्टेक्स से सेंटर तक की डिस्टेंस ए है। सेम यहाँ पर था, बस यहाँ पर क्या है कि ये फोकस हमारे अंदर आ रहे थे, अब फोकस ऑब्वियसली इसके अंदर आ रहे हैं, लेकिन वर्टेक्स यहाँ पहले आ जा रहा है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर क्या था, सेंटर से यहाँ तक की डिस्टेंस सी थी और वर्टेक्स से यहाँ तक की डिस्टेंस क्या थी, ए थी। तो ऑब्वियसली यहाँ ए बड़ा था, सी छोटा था, ठीक। यहाँ पर क्या है, ए छोटा है, सी बड़ा है, तो ऑब्वियसली जब c is greater than a, c जब a से बड़ा है तो ऑब्वियसली छोटे नंबर में आप बड़े, छोटे नंबर से बड़े नंबर में डिवाइड करते हैं तो वैल्यू तो वन से बड़ी आएगी। देखो ऐसे जैसे कि थ्री है हमारा c, c is greater than a, three upon two, so यहाँ पर क्या हो जाएगा, टू वन जार टू, वन बचेगा, two five jar ten, one point five, one से बड़ी वैल्यू है, ठीक है। और इसमें क्या होता था, हमारा सी छोटा था तो सी छोटा रहेगा, ए बड़ा रहेगा, तो ये आएगा जीरो पॉइंट फाइव। तो इलिप्स में एक्सेंट्रिसिटी वन से छोटी थी, बट hyperbola में एक्सेंट्रिसिटी जो है ई वो बड़ी रहेगी वन से, ठीक है। चलो सो ये चीज मैं हटा देती हूँ। क्लियर बात समझ में आ गई है ना, ठीक है। अब आगे बढ़ें तो एक्सेंट्रिसिटी के बाद नेक्स्ट चीज आती है लेटस रेक्टम। तो फिफ्थ चीज, ये सिक्स्थ यहाँ पर, अब सेवेंथ पॉइंट लिखते हैं हम लेटस रेक्टम। तो लेटस रेक्टम का सेम फॉर्मूला रहेगा two b square upon a, ठीक है, इसमें कोई चेंजेस नहीं है। तो फॉर्मूले की बात करें तो एक्सेंट्रिसिटी के फॉर्मूले में भी कोई चेंज नहीं है, बस सिर्फ यहाँ पर अंतर ये आया है कि hyperbola में एक्सेंट्रिसिटी जब भी आप फाइंड करेंगे तो वन से बड़ी वैल्यू आएगी। रीजन उसका ये है कि क्लियरली देख रहे हैं ये फॉर्मूला क्या है, सी अपॉन ए, तो सी बड़ा है ए छोटा है, तो बड़ी वैल्यू में छोटी वैल्यू से डिवाइड करेंगे तो वैल्यू वन से बड़ी ही आएगी, ठीक, क्लियर। सो ये फॉर्मूले थे इसके, और इससे रिलेट करके मैंने इसलिए बताया क्योंकि ये चीज़ आप पहले ही पढ़ चुके हैं, इससे रिलेट करके बताऊँगी तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, ठीक। सो ये क्या है हमारा, एक बार यहाँ पर भी लिख देती हूँ, ट्रांसवर्स एक्सिस, ठीक है, क्लियर। और ये जो रहेगा आपका वाई एक्सिस, यहाँ पर रहेगा कॉन्जुगेट एक्सिस, ठीक है, जिसके अलोंग भी आपका hyperbola बन रहा है वो ट्रांसवर्स एक्सिस रहेगा, और जो दूसरा वाला रहेगा वो रहेगा कॉन्जुगेट एक्सिस। क्लियर, ठीक है, समझ में आ गई बात। तो इस चीज को अब मैं हटा देती हूँ क्योंकि इसकी कोई जरूरत नहीं है, इससे रिलेट करके समझाना था इसलिए मैंने समझा दिया, ठीक। सो, यहाँ पर एक बार और थोड़ा सा समझ लीजिए, फिर इसके बाद देखेंगे हम इसका स्टैंडर्ड फॉर्म जो हमारी दो इक्वेशन रहेंगी hyperbola की। सो मेन यहाँ पर ये बोला गया है कि इस तरह के पॉइंट्स का सेट, जैसे कि यहाँ पर ये सारे कई अलग अलग पॉइंट होंगे, ये सारे कई अलग अलग पॉइंट होंगे, तो इस तरह के पॉइंट्स का सेट जिनकी फिक्स्ड पॉइंट से जो भी डिस्टेंस है, फिक्स्ड पॉइंट मतलब कि F one F two focus है ना, तो दोनों फिक्स्ड पॉइंट से जो भी डिस्टेंस रहेगी उनका डिफरेंस कांस्टेंट होना चाहिए। तो उन सारे पॉइंट्स को अगर हम ज्वाइन करते हैं तो उससे हमको मिलता है hyperbola, ठीक है। तो ये मैंने बनाया है अभी अलोंग एक्स एक्सिस, इस तरह से भी हमारा hyperbola बन सकता है, जिन दो टाइप को अभी हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। और इस चीज का आपको ध्यान रखना है हमेशा कि जो ट्रांसवर्स एक्सिस रहेगा उसी पर ही आपका दोनों फोकस रहेंगे। जैसे कि अभी ऐसे बना है तो ऑब्वियसली एक फोकस यहाँ रहेगा एफ वन, दूसरा फोकस यहाँ रहेगा एफ टू, तो ये हमारा रहेगा ट्रांसवर्स एक्सिस इस कंडीशन में, ठीक है। और यहाँ पर जो दूसरा एक्सिस रहता है हमारा कॉन्जुगेट एक्सिस, वो कैसा एक्सिस होता है? पहली चीज जो कि सेंटर से पास होकर जाता है और ट्रांसवर्स एक्सिस पे परपेंडिकुलर होता है, वो होता है हमारा कॉन्जुगेट एक्सिस, ठीक है। तो इस कंडीशन में कॉन्जुगेट एक्सिस ये रहेगा और ये रहेगा हमारा ट्रांसवर्स एक्सिस। जिस तरह से एलिप्स में मेन था हमारा मेजर एक्सिस, उसी तरीके से hyperbola में हमारा मेन है ट्रांसवर्स एक्सिस, क्योंकि ट्रांसवर्स एक्सिस पर ही हमारे दोनों फोकस आ रहे हैं, दोनों वर्टेक्स आ रहे हैं, ऑब्वियसली ये वर्टेक्स आ रहे हैं हमारे, ठीक है ना। तो जिस पॉइंट पे भी हमारा जो भी, जैसे कि यहाँ पर हमारा क्या hyperbola, hyperbola एक्सिस को किस पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है, एक ये पॉइंट, एक ये पॉइंट, तो ये दोनों हो गए वर्टेक्स, ठीक है। तो ये रहेंगे हमारे वर्टेक्स, एक ये है और एक ये दूसरा है, ये आपका सेंटर है, ये दोनों आपके फोकस हैं, ठीक है। बाकी आपको ये चीज़ तो पता ही है कि दोनों फोकस के बीच की डिस्टेंस क्या रहेगी, टू सी, ठीक है। दोनों वर्टेक्स के बीच की डिस्टेंस क्या रहेगी, टू ए, और जो आपका कॉन्जुगेट एक्सिस रहेगा वो क्या रहेगा, टू बी। खत्म, क्लियर, समझ में आ गई बात। सो बस इतना ही था इसमें। अब हम आगे क्या देखने वाले हैं, इनके जो स्टैंडर्ड फॉर्म है उनको देखेंगे। बाकी रही बात आपकी एक्सेंट्रिसिटी की, तो C upon A same formula रहेगा, बस अंतर इतना है कि ई की वैल्यू यहाँ पे बड़ी रहेगी वन से, रीजन है कि यहाँ पर सी की वैल्यू ए से बड़ी रहेगी इसलिए। और लेटस रेक्टम का सेम फॉर्मूला रहेगा आपका, ठीक है, क्लियर। और बाकी ये तो आपने देख लिया कि एफ वन एफ टू दोनों को हम फोकाई बोलेंगे, ए और बी यहाँ पर हमारे वर्टिसेस हैं और दोनों फोकस के बीच की डिस्टेंस टू सी है, दोनों वर्टेक्स के बीच की डिस्टेंस यानी कि ये जो है ये है ट्रांसवर्स एक्सिस, इसकी लेंथ हमारी टू ए और कॉन्जुगेट एक्सिस की लेंथ टू बी, ठीक है, और ये दो फॉर्मूले, क्लियर, ठीक है। सो अगर आप इसको नोट करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं, ठीक है। अब हम देखेंगे स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ hyperbola.
सो, अब hyperbola की स्टैंडर्ड इक्वेशन की हम बात करते हैं तो दो ही स्टैंडर्ड इक्वेशन अभी हम पढ़ रहे हैं इस क्लास में। तो ध्यान से देखें, स्टैंडर्ड इक्वेशन ऑफ hyperbola की अगर हम बात करें तो या तो एक रहेगा आपके अलोंग एक्स एक्सिस, ठीक है, और एक रहेगा अलोंग वाई एक्सिस, ठीक है। इसकी मेन कंडीशन क्या है कि जिसका जो सेंटर है वो ओरिजिन पर रहेगा, ठीक है। तो अभी तक जितने भी स्टैंडर्ड फॉर्म हमने देखे उनमें हमने क्या देखा है कि जो हमारा सेंटर है वो किस पर है, ओरिजिन पर है, ठीक है। सो ये वाई एक्सिस के अलोंग रहेगा। <clears throat> सो मेन चीज क्या है कि सेंटर एट ओरिजिन, तो ये इसका सेंटर रहेगा आपका। सेंटर मतलब जो दोनों फोकस हैं उनका मिड पॉइंट। तो ये पहला फोकस एफ वन, ये दूसरा फोकस एफ टू, इनका मिड पॉइंट है ये, और जो फोकस का मिड पॉइंट है वही हमारा है सेंटर। तो सेंटर से पास होकर जाते हैं हमारे दोनों एक्सिस, ठीक है। सो ऑब्वियसली इसमें अगर आप देखें तो ये क्या है आपका ट्रांसवर्स एक्सिस, ठीक है, और जो वाई एक्सिस है ये क्या है आपका कॉन्जुगेट एक्सिस। और एलिप्स में हमने क्या पढ़ा था, मेजर एक्सिस माइनर एक्सिस, ठीक। अब ध्यान से देखें, ऑब्वियसली यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस जो है ये सी है, सेंटर से फोकस तक की डिस्टेंस सी ही होती है, एलिप्स में भी हमने पढ़ा है, और यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस भी सी है। तो एफ वन के कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएंगे आपके, ऑब्वियसली ये एक्स एक्सिस पर आ रहे हैं, एक्स का ये नेगेटिव साइड है, मतलब माइनस सी कॉमा जीरो, और इसके रहेंगे सी कॉमा जीरो, ठीक है। ये तो आपका सेंटर है ही, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम बात करते हैं वर्टिसीज की, तो दो, जो हमारा पैराबोला है वो इन दो पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट कर रहा है ट्रांसवर्स एक्सिस को, ठीक है। तो ये दोनों हो जाएंगे आपके वर्टेक्स। तो इसको हम नाम दे देते हैं ए, इसको हम नाम दे देते हैं बी। तो दोनों वर्टेक्स के कोऑर्डिनेट हम यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। सो इसके कोऑर्डिनेट हो जाएंगे ऑब्वियसली यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस है ए, और यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस है ए, तभी जाके दोनों वर्टेक्स के बीच की distance A plus A two A होती है, ठीक है। इसके कोऑर्डिनेट हो जाएंगे माइनस ए कॉमा जीरो, इसके हो जाएंगे ए कॉमा जीरो, क्योंकि एक्स का ये नेगेटिव साइड है, ये पॉजिटिव साइड है, ठीक है, क्लियर। सो इस कंडीशन में हमारी इक्वेशन क्या होगी इस hyperbola की। सो सबसे पहली चीज तो एक्स एक्सिस पर आ रहा है, ठीक है। तो एक्स एक्सिस क्या होता है, ट्रांसवर्स एक्सिस, और ट्रांसवर्स एक्सिस की टोटल लेंथ कितनी होती है, टू ए, मतलब ए से रिलेट करता है, ठीक है। तो x square upon a square, ठीक, minus y square upon b square equal to one.
ये रहेगी इसकी इक्वेशन इस कंडीशन में। या फिर आप इससे भी याद रख सकते हैं कि ये क्या है, हॉरिजॉन्टल और ये है वर्टिकल। तो हॉरिजॉन्टल के लिए x square a square minus y square b square equal to one, ठीक है। और वर्टिकल के लिए देखते हैं तो ये समझ में आ गई चीज़। हमने दोनों वर्टेक्स जो हैं उनके कोऑर्डिनेट भी यहाँ लिख दिए हैं ताकि आगे आपको दिक्कत ना हो। दोनों फोकस के कोऑर्डिनेट भी हमने लिख दिए हैं, ठीक है। और इसके बाद ये जो हमारा एक्स एक्सिस है ये ट्रांसवर्स एक्सिस है और ये पूरी टोटल डिस्टेंस इनके बीच की क्या है, a plus a two a. दोनों फोकस के टोटल डिस्टेंस बीच की कितनी है, c plus c two c, ठीक है। और जो हमारा कॉन्जुगेट एक्सिस है उसकी टोटल डिस्टेंस की टोटल लेंथ कितनी होती है, टू बी, ठीक। चलिए यहाँ चलते हैं, इसकी इक्वेशन हो गई है। सो, यहाँ पर वाई एक्सिस है तो y square upon a square. Y axis पर हमारे दोनों फोकस आ रहे हैं, एफ वन एफ टू, दोनों फोकस आ रहे हैं और दोनों वर्टेक्स भी आ रहे हैं, ठीक है। और यहाँ से हमारा एक्स एक्सिस पास हो रहा है जो कि इस कंडीशन के लिए है कॉन्जुगेट एक्सिस, क्योंकि जिस भी एक्सिस पर दोनों फोकस हैं वो रहेगा हमारा ट्रांसवर्स एक्सिस, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर एक्स पर आ रहा था इसलिए एक्स एक्सिस था ट्रांसवर्स एक्सिस, ठीक। सो यहाँ पर वाई एक्सिस जो है ये है हमारा ट्रांसवर्स एक्सिस, ये y, y axis transverse axis, और जो एक्स एक्सिस रहेगा हमारा ये रहेगा कॉन्जुगेट एक्सिस। क्लियर। अब हम बात करते हैं इनकी कि इनके कोऑर्डिनेट्स क्या रहेंगे। तो ऑब्वियसली ये चीज़ हमको पता है कि फोकस से सेंटर तक की डिस्टेंस सी, सेंटर से फोकस तक की डिस्टेंस सी, और सी प्लस सी तभी तो जाके टू सी होगा दोनों फोकस के बीच की डिस्टेंस, ठीक है। सो इसके कोऑर्डिनेट देखें और इसके कोऑर्डिनेट देखें तो ऑब्वियसली ये अपवर्ड साइड में है, मतलब y का पॉजिटिव साइड, सो y पर है इसलिए x zero y c. Downward side में देखें तो एफ टू के कोऑर्डिनेट रहेंगे x zero y minus c, क्योंकि ऑब्वियसली y axis पर अगर कोई भी पॉइंट होता है तो उसका एक्स जीरो होता है हमारा, ठीक है। जैसे यहाँ पर एक्स एक्सिस पर था तो उसका वाई जीरो था, यहाँ पर वाई एक्सिस पर है इसलिए इसका एक्स जीरो है, ठीक है। अब जो हमारे वर्टेक्स है उनकी बात करते हैं तो ये हमारा वर्टेक्स है और ये वर्टेक्स है। जिस भी पॉइंट पर hyperbola ट्रांसवर्स एक्सिस को इंटरसेक्ट कर रहा है तो ऑब्वियसली ट्रांसवर्स एक्सिस को एक ये पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है, एक ये पॉइंट पे, ये ए ये बी, ठीक है, दोनों वर्टेक्स हैं। ए के कोऑर्डिनेट अपवर्ड डायरेक्शन में तो जीरो कोमा ए और यहाँ पर हो जाएंगे जीरो कोमा माइनस ए।
ठीक है, बाकी अगर हम बात करें तो F1 से F2 तक के टोटल डिस्टेंस जो है वो 2c है, ठीक है, और ये ये टोटल डिस्टेंस 2a रहेगी क्योंकि यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस a, यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस a, तो टोटल 2a, ठीक है। और जो कॉन्जुगेट एक्सिस है उसकी टोटल लेंथ कितनी होती है, 2b। तो इस कंडीशन में जो हमारी इक्वेशन रहेगी तो बीच में तो यहाँ माइनस रहेगा और y square upon a square क्यों, क्योंकि y पर ट्रांसवर्स एक्सिस आ रहा है और ट्रांसवर्स एक्सिस पर ही दोनों फोकस होते हैं, तो y square upon a square बचा क्या, x square upon b square equal to one. और अगर याद रखना है तो आप ऐसे याद रख सकते हो कि भाई इस तरह से जब आपका फिगर बनेगा तो ये इक्वेशन रहेगी, जब इस तरह से फिगर बनेगा तब ये इक्वेशन रहेगी। लेकिन ये ज़्यादा बेटर तरीका है कि आपका ट्रांसवर्स एक्सिस टोटल इसकी लेंथ कितनी होती है 2a, आ रहा है x पे तो x square upon a square, यहाँ पर y पर आ रहा है तो y के अपॉन में a, ठीक, बीच में minus x square upon b square equal to one, खत्म। तो ये रहेगी आपकी दूसरी इक्वेशन, स्टैंडर्ड इक्वेशन, ठीक है। तो नोट करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं, ठीक है। तो बाकी इसमें और ज़्यादा तो कुछ है नहीं, मेन इसमें कुछ चीज़ें हैं जिनका आपको ध्यान रखना है कि ऑब्वियसली नोट तो कर ही लिया होगा आपने, है ना। तो ऑब्वियसली दोनों में ही अगर आप देखें तो जो ट्रांसवर्स एक्सिस है उस पर दोनों फोकस आएंगे, ठीक है। और जो कॉन्जुगेट एक्सिस होता है वो क्या होता है कि सेंटर से पास होता है और ट्रांसवर्स एक्सिस पे परपेंडिकुलर होता है। और सभी के कोऑर्डिनेट भी आपने देख ही लिए। और इसकी बात करें तो ऑब्वियसली ये ट्रांसवर्स एक्सिस पे दोनों फोकस आ रहे हैं। अब अगली चीज़ कि जब आप क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि कैसे आप ये चीज़ देख पाएंगे कि हमारी ये इक्वेशन रहेगी कि ये इक्वेशन, या फिर ये फिगर बनेगा कि ये, जैसा कि हमने एलिप्स में भी देखा था, ठीक है। तो एलिप्स में हम क्या देखते थे, डिनोमिनेटर को देखते थे जो भी बड़ा रहता था, ठीक है, और जिसके अपॉन में रहता था, एक्स के अपॉन में रहता था तो एक्स, और वाई के अपॉन में रहता था तो वाई। बट यहाँ पर एक चीज़ ध्यान दें कि अगर एक्स पॉजिटिव है, जैसे यहाँ पर है x square upon a square, तो ये पॉजिटिव है, ठीक है, ये नेगेटिव है, तो जो भी पॉजिटिव रहेगा उसी को हम लेंगे ट्रांसवर्स एक्सिस। जैसे कि यहाँ पर x square upon a square, ये पॉजिटिव साइड है, ये नेगेटिव साइड है क्योंकि बीच में माइनस लगा है, तो जो पॉजिटिव रहेगा उसी एक्सिस को हम ट्रांसवर्स एक्सिस लेकर चलेंगे। जैसे यहाँ पे y square upon a square, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, तो जो पॉजिटिव है उसको आप ट्रांसवर्स एक्सिस लेकर चलिए, ठीक है, क्लियर। सो बाकी ये तो आपने नोट कर ही लिया होगा।
सो, आज की जो क्लास रहेगी इसमें बस इतना ही करेंगे, क्योंकि जो सारी चीज़ें मुझे आपको बतानी थी hyperbola से रिलेटेड सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। अगर कुछ रह जाएगा तो वो हम ऑब्वियसली जब क्वेश्चन करेंगे तो और क्लियर हो ही जाएगा, ठीक है। सो आई होप कि आज की जो क्लास थी introduction वीडियो की hyperbola की अच्छी लगी होगी आपको, सारी चीज़ें अच्छी तरीके से समझ में आई होंगी और वीडियो भी पसंद आया होगा। और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिए और इसी तरह के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।